जय हिंद aspirants, this is Ahir and welcome back to SSBCrackExams. Fundamental rights यानी कि मौलिक अधिकार हमारे पूरे भारत राज्यांग के one of the most important parts हैं। हालांकि ये भी कह सकते हैं कि इन्हें कंसाइंस ऑफ इंडियन Constitution भी कहा जाता है। आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम ले लीजिएगा, डिफेंस एग्जाम में भी Fundamental Rights का वेटेज बहुत ही ज़्यादा होता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपसे उन्हीं Fundamental Rights के बारे में एक क्विक रिवीजन कराऊंगा। मैं आपसे एश्योरेंस देता हूं कि by the time you finish this video पूरी तरीके से Fundamental Rights पर आपको ग्रिप आएगी और एक ओवरऑल रिवीजन आपके पूरे Fundamental Rights का हो जाएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो Fundamental Rights जैसा कि हम देखते हैं कि इंडियन Constitution के थर्ड पार्ट में है, part three of the Indian Constitution, और आर्टिकल 12 से लेकर 35 ये सभी Fundamental Rights के अंडर ही कंसिडर किए जाते हैं। वैसे तो कोर Fundamental Rights जो है वो आर्टिकल 14 से लेकर 32 तक है, जिनके बारे में अभी हम डिस्कशन करेंगे। आर्टिकल 12 आपको बताता है स्टेट का डेफिनेशन क्या है, और आर्टिकल 13 हमें बताता है कि कोई भी लॉ जो इनकंसिस्टेंट है Fundamental Rights, Fundamental Rights को लेकर वो नल और वॉइड होगा, यानी कि कोई भी इस तरीके का रूल एंड रेगुलेशन बना नहीं सकते, Fundamental Rights को सुप्रीमेसी दी जा चुकी हुई है। अब देखिए, मौलिक अधिकार या Fundamental Rights जो हैं उन्हें दरअसल Magna Carta of Indian Constitution भी कहा जाता है, और हमने इसका inspiration United States of America के बिल्स ऑफ राइट्स से लिया हुआ है। अब ये सभी ऐसे बेसिक human rights हैं जो हमें अ, सभी सिटीजन्स के लिए जो है, अ, फर्दर बढ़ने के लिए, आगे बढ़ने के लिए हमारे पॉलिटिकल राइट्स को हमें प्रोवाइड करते हैं, और बिना किसी डिस्क्रिमिनेशन के, चाहे वो on the basis of race, religion, gender etcetera, सभी को ये इक्वली दिए जाएंगे। और सबसे खूबसूरत सी बात इन Fundamental Rights की ये है कि ये एनफोर्सेबल हैं by the court of law, यानी कि अगर ये Fundamental Rights का उल्लंघन होता है तो आप सीधे कोर्ट कचहरी के पास जा सकते हैं, आप सीधा सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटा सकते हैं। तो करंटली छह सब कैटेगरीज या फिर छह कैटेगरीज ऑफ Fundamental Rights हमें देखने को मिलते हैं। सबसे पहला है right to equality, right to freedom, right against exploitation यानी कि शोषण किसी का भी नहीं हो सकता, right to religious freedom, cultural and educational rights जो कि ज़्यादातर माइनॉरिटीज के राइट से रिलेटेड है, and right to constitutional remedies. अब आइए इन सभी के बारे में इन डिटेल देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहला आ जाता है राइट टू इक्वालिटी यानी कि समानता। आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक हमारे राइट टू इक्वालिटी के बारे में बात करते हैं। आर्टिकल 14 अगर आप उठाकर देख लें तो equality before law and equal protection of law, यानी कि यहाँ पर राज्यांग हमें प्रॉमिस दे रहा है कि irrespective of caste, creed, religion, race, gender etcetera सभी के लिए लॉ एक ही होगा। प्रधानमंत्री से लेकर चपरासी तक सभी लॉ के आगे सेम ही होंगे, किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। दूसरा आर्टिकल 15 हमें बताता है प्रोहिबिशन होना, अ, करेंगे हम, यानी कि डिस्क्रिमिनेशन नहीं करने देंगे on the basis of ground of religion, race etcetera. अब देखिए, कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इन दो आर्टिकल्स में, सर दोनों इक्वालिटी के बारे में ही तो हैं। वैसे तो आर्टिकल 14 से लेकर 18 पूरे इक्वालिटी के बारे में ही है। आर्टिकल 14 प्रॉमिस करता है कि सभी लॉ के आगे इक्वल होंगे, और आर्टिकल 15 प्रोहिबिट करता है किसी भी तरीके के डिस्क्रिमिनेशन करने के लिए। तो बहुत ही टेक्निकल सा अंतर इन दोनों आर्टिकल्स के बीच में है।
आर्टिकल 16 की अगर हम बात करें तो वो प्रॉमिस करता है कि सभी को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में। यहाँ पर किसी भी तरीके का ऊंच नीच नहीं होगा और सभी समान ही यहाँ पर होंगे। आर्टिकल 17 छुआछूत अनटचेबिलिटी को अबॉलिश करता है। अनटचेबिलिटी किसी भी फॉर्म में वो इलीगल है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, सीधा आपको उठा के जेल में ही बिठा देंगे। और एटीन्थ वन इंपॉर्टेंट है अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स। टाइटल्स जो एक ज़माने में हमारे देश में बहुत ही फेमस थे, राव बहादुर, दीवान, सुल्तान, ठीक है, इस तरीके के टाइटल्स हम ले नहीं सकते। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आता होगा, सर ये पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण, भारत रत्न, देखिए वो टाइटल्स नहीं है, वो अवार्ड्स हैं, ठीक है, वो अवार्ड्स हैं, या तो डिफेंस या फिर मिलिट्री या फिर सिविलियन अवार्ड्स वो होते हैं, वो किसी भी तरीके के टाइटल्स नहीं है। तो टाइटल्स यहाँ पर अबॉलिश किए जा चुके हुए हैं, कोई भी भारतीय टाइटल्स नहीं ले सकता क्योंकि टाइटल्स लेने से अगेन ऊंच नीच आ जाता है, ठीक है, so because of that titles have been abolished. आइए सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी के बारे में डिस्कस करते हैं, freedom, right to freedom. Article 19 से लेकर आर्टिकल 22 तक हमें राइट टू फ्रीडम दिया जा चुका हुआ है और सबसे इंपॉर्टेंट भी यहाँ पर दो है, आर्टिकल 19 एंड आर्टिकल 21। देखिए आर्टिकल 19 अगेन फर्दर छह राइट्स आपको गारंटी करता है। सबसे पहला right to freedom of speech and expression, खुले तौर पर आप अपने आप को ना जाहिर कर सकते हैं। एक और चीज भी यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि ये सभी जितने भी Fundamental Rights हैं वो सेक्रोसैंट या एब्सोल्यूट नहीं है। सर ये कैसी बात हुई, आप ही ने तो कहा कि अगर उल्लंघन होने पर सुप्रीम कोर्ट भी जा सकते हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं कि कल को कोई एक उन्माद व्यक्ति बाहर जाता है, हिंदू मुसलमान के बीच झगड़ा करवाता है और अगर सुप्रीम कोर्ट में उसे कटघरे में खड़ा करे तो वो ये कहे कि देखो आर्टिकल 19 में आप ही ने फ्रीडम ऑफ स्पीच मुझे दिया, तो क्या आप उसको एक्सेप्ट करोगे? तो फ्रीडम ऑफ स्पीच पर भी चंद लिमिटेशंस बहुत ही ज़रूरी है ताकि वो एनिमिटी ना बढ़ाए किसी के बीच, पब्लिक ऑर्डर को डिस्ट्रॉय ना करे। तो right to freedom of expression, not just right to freedom of expression हो, पूरे Fundamental Rights भी जो वो एब्सोल्यूट नहीं है, उन पर लिमिटेशंस लगाए जा सकते हैं। दूसरा, right to assemble peacefully without arms. तीसरा, right to association, cooperative societies वगैरह में भी आप खुद को ना फॉर्म कर सकते हैं। Right to movement anywhere in the country, right to residence, कहीं पर भी आप जाकर जी सकते हैं, and right to practice profession of your choice. ये छह सबसेक्शंस हैं आर्टिकल 19 में, जो कि one of the most important article है। Article 20, protection in respect of conviction for conviction for offences. जितना आपका गुनाह उतना ही आपकी सजा। एक गुनाह के लिए एक से ज़्यादा बार आपको अरेस्ट करके सज़ा वगैरह नहीं देंगे। ऑफेंसेस, स्पेसिफिक ऑफेंसेस के लिए, अक्यूज्ड के लिए यहाँ पर सर्टेन इंपॉर्टेंट से प्रोटेक्शंस यहाँ पर दिए जा चुके हुए हैं। Article 21 again one of the most important one है, protection of life and personal liberty. ये थोड़ा बहुत वेग स्टेटमेंट आप देख सकते हैं, तो जब जब सुप्रीम कोर्ट को ज़रूरत पड़ती है तो वो इसे इंटरप्रेट करके हमें बता देता है। बेस्ट एग्जांपल रिसेंटली हादिया का केस हुआ था, तो वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने हमें बताया कि even marrying a person of your own love और someone with whom you like, it is also comes under the fundamental right under article 21, that is right to protection of life and personal liberty. तो ऐसे कई सारे राइट्स हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। Even article 21 A universal primary education का भी जो राइट है वो इसी राइट के अंडर इंसर्ट किया जा चुका हुआ है।
Article 22 again protection against arrest and detention in certain cases. अब खास बात यह है कि किसी भी तरीके की एनिमी एलियन या फिर वो पर्सन जिसे प्रिवेंटिव डिटेंशन के तहत अरेस्ट किया गया उसे ये अब अप्लीकेबल नहीं होगा, ठीक है। वहां पर भी अक्यूज्ड को चंद राइट्स दिए जाते हैं, जैसे कि इलीगली किसी को भी डिटेन नहीं करेंगे, अगर डिटेन किया है तो इमीडिएटली कंसर्न अथॉरिटी पार्टीज को इन्फॉर्मेशन वगैरह दी जाएगी। ऐसे कई सारे राइट्स वहां पर भी हमें दिए जा चुके हुए हैं। अब आइए तीसरा most important fundamental right, that is right against exploitation. शोषण आपका नहीं हो सकता, कोई भी आपको शोषित नहीं कर सकता, एक्सप्लॉइट नहीं कर सकता। Article 23 and 24, article 23 speaks prohibition of traffic in human being and forced labour, ठीक है। बेगार या फिर विट्टी चाकरी, ऐसे कई सारे सिस्टम्स अभी भी अवेलेबल है जहां पर फोर्स्ड लेबर करवाया जाता है, ठीक है। उस पर्सन के विश एंड विल के खिलाफ उसे काम में रखा जाता है, उसे कम पे किया जाता है या फिर उसे पे ही नहीं किया जाता। और दूसरा, ह्यूमंस में चाहे वो वुमेन हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, कोई भी हो, ह्यूमन ट्रैफिकिंग नहीं करवा दी जाएगी। दूसरा आर्टिकल 24 prohibition of employment of children in factories etcetera. 6 से 14 साल के बीच जो बच्चे हैं उन्हें किसी भी तरीके के हार्मफुल फैक्ट्रीज वगैरह में एम्प्लॉयमेंट नहीं दिलवा देना चाहिए। Right to religious freedom, one of the most important one. Our country has been the birthplace for many religions. Article 25 से लेकर 28 तक आप देख सकते हैं। Article 25 freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion. आज मैं मुसलमान हूँ, कल मैं हिंदू फॉलो करना चाहता हूँ, आज मैं हिंदू हूँ, कल क्रिश्चियन बनना चाहता हूँ, ये मेरी मर्जी है। मैं अपने कंसाइंस को फॉलो करूंगा, यानी कि मैं अपने हार्ट एंड सोल को फॉलो करूंगा और किसी भी रिलीजन को मैं प्रोफेस कर सकता हूँ, प्रैक्टिस कर सकता हूँ। आर्टिकल 26 मैनेज रिलीजियस अफेयर्स, आप अपने रिलीजियस अफेयर्स को मैनेज कर सकते हैं खुद, स्टेट वहां पर दखल अंदाजी नहीं देगा। आर्टिकल 27 किसी भी तरीके का टैक्स नहीं लगाया जाएगा अगर आप अपने रिलीजन को पुश करने की कोशिश कर रहे हैं, उसे प्रोफेस करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये भी सभी का अधिकार है कि आप अपने रिलीजन को प्रमोट कर सकते हैं। Article 28 freedom from attending religious instruction और worship in certain educational institution. सच बताऊं तो कोई भी इंस्टीट्यूशन हो सरकार का, वहां पर पुश नहीं किया जाएगा किसी भी रिलीजन को, क्योंकि इंडिया एक सेक्युलर स्टेट है। सो 25, 26, 27 और 28 right to freedom of religion है। कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स, ये राइट्स ज़्यादातर माइनॉरिटीज़ को लेकर हैं। एक और छोटा सा अपडेट मैं आपको यहाँ पर दूं, माइनॉरिटीज़ का डेफिनेशन हमें Constitution में नहीं दिया गया, लेकिन जहाँ तक हम डिडक्ट कर सकें दो काइंड ऑफ माइनॉरिटीज़ हमें देखने को मिलेंगे, एक रिलीजियस माइनॉरिटीज़, दूसरे लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़। अब वैसे तो यू नो रिलीजियस माइनॉरिटीज़ छः हैं आ, हमारे इंडिया में। लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ की अगर मैं बात करूं तो मान लो कि तेलंगाना जो कि तेलुगु स्पीकिंग स्टेट है, वहां पर कोई महाराष्ट्रियन आकर जी रहा है तो उस तेलंगाना में वो महाराष्ट्रियन लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी होगा। तो यहाँ पर माइनॉरिटीज़ को लेकर दो इंपॉर्टेंट अधिकार, सबसे पहला आर्टिकल 29 protection of interest of minority, state उसके लिए काम करेगा, और दूसरा आर्टिकल 30 right of minorities to establish and administer educational institution. वो अपनी सभ्यता को, कल्चर को, लैंग्वेज को माइनॉरिटीज़ हैं अपने ट्रेडिशंस वगैरह को बचा ले सकते हैं, अपने एजुकेशन को फर्दर पुश करने के लिए भी वो अपने खुद के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बनाकर भी उन्हें चला सकते हैं, सरकार वहां पर भी दखल अंदाजी नहीं देगा। अब एक छोटा सा आर्टिकल है जिसके बारे में डिस्कस करना इंपॉर्टेंट है, दैट इज आर्टिकल 31। आर्टिकल 31 करंटली वो डिलीट किया जा चुका है, करंटली वो हिस्सा नहीं है हमारे इंडियन Constitution का। पहले यह हुआ करता था राइट टू प्रॉपर्टी, लेकिन कई सारे यू नो रिफॉर्म्स लाने के बाद हर छोटी बड़ी चीज़ में सुप्रीम कोर्ट तक मामला जाता था, कई सारा वक्त बर्बाद होता था। सो बिकॉज ऑफ दैट 1978 में forty fourth constitutional amendment act pass करके uh, इस आर्टिकल 31 को डिलीट किया गया and currently right to property is a mere constitutional right under article 300A। तो अभी करंटली 300A में राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो बस एक फंडामेंटल राइट है। अब सबसे आखिरी और सबसे इंपॉर्टेंट फंडामेंटल राइट हमारा आर्टिकल 32 है। बाबा साहब अंबेडकर ने तो इस आर्टिकल को heart and soul of Indian constitution कहा है। किस वजह से? जितने भी अभी आर्टिकल्स हमने पढ़े ना, आर्टिकल 14 से लेकर 30, 30 तक, जो कि 31 नहीं है, तो ये सभी आर्टिकल्स जिस एक आर्टिकल के बिना पर फुलफिल किए जा सकते हैं, दैट इज आर्टिकल 32। आर्टिकल 32 राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। अगर किसी एक स्पेसिफिक पर्सन का भी फंडामेंटल राइट उल्लंघन होता है, आप सीधे सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। इतना पावर आर्टिकल 32 ने प्रोवाइड करता है। और जुडिशरी इन्हीं आर्टिकल्स की मदद से या फिर इन्हीं आर्टिकल की मदद से व्रिट्स जारी करता है। व्रिट्स यानी कि ऑर्डर्स। सो पांच किस्म के हमें व्रिट्स देखने को मिलते हैं। सबसे पहला हेबियस कॉर्पस, यानी कि you know we may have the body. दूसरा मैंडमस, यानी कि वी ऑर्डर। तीसरा प्रोहिबिशन, प्रोहिबिट करना किसी को। फोर्थ वन सर्शियोररी, यानी कि to certify, and fifth one quo warranto by what authority. तो ये पांच व्रिट्स की मदद से सुप्रीम कोर्ट या फिर बाकी के भी जुडिशरी जो है वो व्रिट्स जारी करके फंडामेंटल राइट्स को उल्लंघन होने से बचा सकते हैं, फंडामेंटल राइट्स को फुलफिल कर सकते हैं। तो ये था क्विक रिवीजन फंडामेंटल राइट्स का। Meet you next time, until then stay healthy, stay safe. Thank you for watching my lecture. जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB इंटरव्यू, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSB crack exams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।